इकिगाई एक जापानी अवधारणा है जो आपको यह पहचानने में मदद करती है कि वे कौन से जीवन लक्ष्य हैं जो आपके जीवन को सार्थक बना सकते हैं। इकिगाई का अनुवाद करें तो वह होगा जीवन जीने का सर्वोच्च कारण। यह शब्द जापान के ओकिनावा क्षेत्र से आता है, जहाँ विश्व के सबसे अधिक सेंटेनेरियंस यानी 100 साल से ज्यादा उम्र के लोग रहते हैं। तो शायद इकिगाई ही वह गुप्त सूत्र है जो दीर्घ आयु मुमकिन बनाता है। ओकिनावा के निवासियों का कहना है कि इकिगाई कारण बनता है उनके हर सुबह बिस्तर से कूद कर बाहर निकलने का। हर व्यक्ति की इकिगाई निजी और अनोखी है। इकिगाई गतिविधियां व्यक्तिगत संतुष्टि, आनंद, अर्थ और जीवन-उद्देश्य देती हैं। तो आप अपनी इकिगाई को कैसे पहचान सकते हैं? इकिगाई आपके जीवन के चार आयामों के चौराहे पर स्थित है। कौन सा काम आपको बेहद पसंद है? कौन से काम में आप निपुण हैं? कौन से काम के लिए कोई आपको पैसे देने को भी तैयार है? और वो कौन सा काम है जो दुनिया को भी बेहतर बनाएगा? अगर आप ऐसा काम करते हैं जो आपको बेहद पसंद है और आप उस काम में निपुण भी हैं, तो यह है आपका जुनून यानी पैशन। अगर आप ऐसा काम करते हैं जिसमें आप निपुण हैं और जिसको करके आप पैसा भी कमा सकते हैं, तो वो बन जाता है आपका व्यवसाय यानी प्रोफेशन। अगर आप ऐसा काम करते हैं जिसके लिए आपको कोई पैसे देने को तैयार है और वह काम दुनिया को बेहतर भी बनाता है, तो वह बन जाता है आपका पेशा यानी वोकेशन। अगर आप ऐसा काम करते हैं जो दुनिया को बेहतर बनाता है और आपको बेहद पसंद भी है, तो वह बन जाता है आपकी मिशन। और जहाँ ये चारों आयाम मिलते हैं, जो काम आपको बेहद पसंद है, जिस काम में आप निपुण हैं, जिस काम को करने के लिए कोई आपको पैसा देने को भी तैयार है और जो काम दुनिया को बेहतर बनाता है, तो यह स्वीट स्पॉट है आपकी इकिगाई, आपका जीवन जीने का सर्वोच्च कारण। ऐसा हो सकता है कि खासकर यंग लोगों को स्पष्ट ना हो कि उनका जुनून है क्या। अगर आप इस स्थिति में हैं तो आप सोचिए कि क्या आपके साथ कभी ऐसा होता है कि आप किसी काम में ऐसे मग्न हो जाते हैं कि आपके लिए समय ठहर सा जाता है। जब आप किसी काम में इतने लीन हो जाते हैं कि आपके लिए समय रुक सा जाता है, मनोवैज्ञानिक मिहेली चिक्सत मिहाई इस मनस्थिति को कहते हैं फ्लो। आप फ्लो में तब होते हैं जब कार्य की चुनौती आपके वर्तमान कौशल के स्तर से थोड़ी ऊपर होती है और इस कारण कार्य को पूरा करने में आप इतने इंटेंसली इन्वॉल्व हो जाते हैं कि आपके लिए समय ठहर सा जाता है।
अगर कार्य करने की चुनौती आपके वर्तमान कौशल के स्तर से बहुत ऊपर है तो आप निराश, चिंतित या तनावग्रस्त हो जाएंगे। और यदि चुनौती आपके वर्तमान कौशल के स्तर से बहुत नीचे है तो आप ऊब जाएंगे। चुनौती और कौशल का सही मिश्रण आपको फ्लो की मनस्थिति में ले जाता है और अधिकतर ऐसा काम जो आपको फ्लो में ले जाता है वो आपका जुनून हो सकता है। तो फ्लो अपना जुनून पहचानने का एक अच्छा आधार है। जब आप इकिगाई के दूसरे आयाम के बारे में सोचें, वो काम जिसमें आप निपुण हो सकते हैं, तो यह समझना फायदेमंद होगा कि बुद्धिमत्ता और प्रतिभा, इंटेलिजेंस एंड टैलेंट के बारे में लोगों की दो धारणाएं होती हैं। कुछ लोग मानते हैं कि बुद्धिमत्ता और प्रतिभा फिक्स्ड मानसिक गुण हैं और या तो पैदाइश से आपके पास यह गुण होते हैं या नहीं। पर और लोग मानते हैं कि बुद्धिमत्ता और प्रतिभा अभ्यास और कड़ी मेहनत से विकसित करे जा सकते हैं। मनोवैज्ञानिक कैरल ड्वेक के अनुसार पहले प्रकार के लोग फिक्स्ड माइंडसेट वाले हैं और दूसरी धारणा रखने वाले लोग ग्रोथ माइंडसेट वाले हैं। ग्रोथ माइंडसेट वाले लोग मानते हैं कि बुद्धिमत्ता और प्रतिभा का एक शुरुआती स्तर होता है, पर सीखने की लगन और भावनात्मक लचीलापन, इमोशनल रेसिलियंस, ये मानसिक गुण कारण बनते हैं किसी भी कार्य या प्रतिभा में उत्कृष्ट निपुणता हासिल करने के। फिक्स्ड माइंडसेट के लोग जो मानते हैं कि बुद्धिमत्ता और प्रतिभा तय हैं, जब किसी काम में असफल हो जाते हैं तो उनको बड़ा धक्का लगता है, क्योंकि उनके अनुसार बुद्धिमत्ता और प्रतिभा तो एक आनुवांशिक गुण, जेनेटिक ट्रेट जैसे हैं, जो हैं तो हैं, नहीं तो नहीं। और असफल होने पर फिक्स्ड माइंडसेट के लोग निष्कर्ष निकाल लेते हैं कि उनके पास वो प्रतिभा नहीं है। मान लीजिए कि आप एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट सीखना शुरू करते हैं। आप दो तीन बार ट्राई करते हैं और बहुत ही बेसुरा बजाते हैं और इस नतीजे में पहुंच जाते हैं कि आपके पास संगीत की प्रतिभा नहीं है। या आप थोड़ी जटिल गणित सीखना शुरू करते हैं और आपके एग्जाम में कम नंबर आते हैं, तो आप निष्कर्ष निकाल लेते हैं कि आप में गणित के विषय के लिए बुद्धिमत्ता कम है। इसके विपरीत ग्रोथ माइंडसेट वाले लोग असफलता को सीखने की प्रक्रिया का एक भाग मानते हैं, क्योंकि उनके अनुसार प्रतिभा और बुद्धिमत्ता निर्भर करते हैं दृढ़ निश्चय, अभ्यास और परिश्रम पर। ये लोग संगीत या गणित सीखते हुए जब कभी असफल होते भी हैं तब भी वे अपना अभ्यास बनाए रखते हैं, क्योंकि इनको नहीं लगता कि असफलता प्रमाण है प्रतिभा न होने या बुद्धिमत्ता की कमी का। तो जब आप इकिगाई के दूसरे आयाम के बारे में विचार करें, किस काम में आप निपुण हैं, और आपको लगे कि आप अभी किसी भी काम या कौशल में निपुण नहीं हैं, तो ग्रोथ माइंडसेट अपनाइए और उस चीज को सीखने में जुटे रहिए। शोध बताता है कि मास्टरी के लिए दस हजार घंटों का खास अभ्यास आवश्यक है।
अगर आप किसी काम या कौशल में निपुण हैं और आपको वह बेहद पसंद भी है, पर आप उसमें पैसा नहीं कमा पा रहे, तो शायद आप अपने कौशल को ठीक मार्केट नहीं कर पा रहे हैं। ऐसे में शायद आपको अपनी निजी ब्रांड बिल्डिंग करने की आवश्यकता है, जैसे कि आपने उस कौशल से संबंधित अब तक जो काम या प्रोजेक्ट्स इत्यादि किए हैं, आप अपने इस पोर्टफोलियो की वेबसाइट बनाइए या कोशिश कीजिए कि उस कौशल से संबंधित आपको कोई कम पैसे की इंटर्नशिप मिल जाए जो आप फिर अपने बायोडेटा में डाल सकते हैं। अगर आपको मुफ्त में वॉलंटियर करने का अवसर भी मिल रहा है तो ले लीजिए, क्योंकि फिर आप उसे अपने बायोडेटा में डाल प्रमाण दे सकते हैं कि उस कौशल से संबंधित अनुभव आपके पास है। आप लिंक्डइन जैसी वेबसाइट पर प्रोफाइल बनाकर नेटवर्किंग भी ट्राई कर सकते हैं। ऐसे प्लेटफॉर्म्स में मेंटर्स भी ढूंढ सकते हैं जो कि आपको मार्गदर्शन दें और आपका परिचय ऐसे लोगों से करा सकें जो आपके कौशल के लिए आपको पैसे देने को तैयार हो सकते हैं। इकिगाई के दुनिया को बेहतर बनाने के चौथे आयाम का मतलब है कि आप ऐसे जीवन लक्ष्य साधें जो आपके निजी हित या निजी स्वार्थ से ऊपर हैं। यह गीता में जो निष्काम कर्म की बात कही गई है उसके समान है। ऐसे जीवन लक्ष्य जो आपके निजी स्वार्थ से ऊपर हैं, आपके जीवन को एक उद्देश्य देते हैं जिसको पूरा करने की लालसा आपको ऊर्जावान बनाती है। ऐसे लक्ष्य आपको हर सुबह बिस्तर से कूद कर निकलने के लिए प्रेरित करते हैं और आपके जीवन में उत्साह भर देते हैं। अपने निजी स्वार्थ से ऊपर के जीवन लक्ष्य एक चुंबक की तरह होते हैं जो आपको अपनी तरफ खींचते हैं और आपको असफलताओं और बाधाओं का सामना करने का सामर्थ्य भी देते हैं। वो काम जो आपको बेहद पसंद है, जिस काम में आप निपुण भी हैं, जिसमें आप पैसा भी कमा सकते हैं और जो काम दुनिया को बेहतर भी बनाता है, वह आपकी इकिगाई है, आपके जीवन जीने का सर्वोच्च कारण। यह मुमकिन है कि आपकी आज की जीवन परिस्थितियां इकिगाई वाला काम करने के अनुकूल नहीं हैं, पर फिर भी इकिगाई की स्पष्टता आपकी मदद करेगी जीवन निर्णय लेने में, जैसे विकल्पों को तोल आप कौन सा जीवन पथ चुनें। अपनी क्षमता और जीवन परिस्थिति अनुसार पूरे जोश और उत्साह के साथ आप इकिगाई आधारित काम करें तो शायद ओकिनावा के नागरिकों की तरह मुमकिन है कि आप भी दीर्घकाल तक जीवित रहें। पर यह तो पक्का है कि इकिगाई आधारित काम करने पर आपका जीवन सार्थक और मंगलमय तो अवश्य ही हो जाएगा।